Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम कंसीलर के बारे में जानेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये डाउट होता है कि कंसीलर को कब यूज करना है और कैसे यूज करना है। अब ये जो Color Corrector इसे कब यूज करें और कैसे यूज करें, इतनी सारी चीज़ें हैं, इन सबको हम कैसे और कब यूज करें। तो डियर, आज की इस वीडियो में हम आपके इस कंसीलर और Color Corrector के कन्फ्यूजन को दूर करेंगे। हम आपको बताएंगे कि कंसीलर क्या है और Color Corrector क्या है। तो लास्ट वीडियो में हमने Color Corrector के बारे में आपको बताया कि अगर आपकी फेयर स्किन है तो आप पीच कलर का corrector यूज करें, और अगर मीडियम यानी विटिश स्किन है तो वो लाइट ऑरेंज यूज करना है, और अगर आपके पास सारे कलर नहीं हैं तो फिर आपको मिक्स मैच करके कलर बनाने हैं। इसको भी हमने आपको बताया। डार्क और वेरी डार्क स्किन है तो आपको रेड Color Corrector यूज करना है। तो ये सब कुछ उस वीडियो में हमने आपको बता दिया है फ्रेंड्स। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप ज़रूर देखिएगा। और जो भी डाउट हो आप कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो थोड़ी सी थ्योरी है इसे नोट कर लेते हैं। तो देखिए, इस तरह से आपको हेडिंग डालना है, कंसीलर क्या है, कंसीलर का यूज क्या है। कंसीलर बहुत तरीके से यूज होता है, हम जहाँ यूज करते हैं उसी को उसी का नाम दे देते हैं, इसका कोई एक पार्टिकुलर काम नहीं होता है। वैसे तो आप कंसीलर को चार तरीके से यूज कर सकते हैं। नंबर एक, ब्लैकनेस, डार्क स्पॉट आदि को कंसील करने के लिए, कलर करेक्शन करने के लिए, हाईलाइट करने के लिए और कॉन्टूर करने के लिए। तो इस तरह से हम कंसीलर को यूज करते हैं फ्रेंड्स। और जो Color Corrector होता है उसका यूज हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया है, लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और थोड़ा सा अभी हम आपको आगे इसके बारे में जानकारी देंगे फ्रेंड कि Color Corrector और कंसीलर में क्या अंतर होता है और आपको क्या सही लगता है, आप Color Corrector यूज करेंगे या फिर कंसीलर यूज करेंगे, ये आप खुद डिसाइड कर लेंगे जब आप इसके बारे में जान लेंगे। तो, तो अब हम कंसीलर को समझते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से पैलेट में जो शेड होते हैं ये कंसीलर के होते हैं, और ये सारे जो कंसीलर होते हैं ये आपको लिक्विड में मिलते हैं। पर अभी आपने थ्योरी से जाना कि इसे हम जैसे यूज करते हैं वैसे उसका नाम दे देते हैं। तो जो कंसीलर होते हैं वो स्किन के कलर के होते हैं, और जो Color Corrector होते हैं ना वो अलग-अलग कलर के होते हैं, जैसे रेड, ऑरेंज, ग्रीन, येलो। ये कंसीलर जो है आपको इस दिखाई दे रहे हैं ये स्किन के कलर में होते हैं। तो आपको स्किन के कलर के अकॉर्डिंग बहुत सारे कंसीलर लेने पड़ सकते हैं। और अगर आप कलर करेक्शन से दाग धब्बों को कंसील करते हैं तो बस आपको दो Color Corrector रखने होंगे, एक ऑरेंज और एक येलो कलर के, यही इनफ होता है। अब आपको corrector यूज करना ही नहीं है, कंसीलर से ही आप दाग धब्बों को छुपाना चाहते हैं तो। तो ये बात आप सबको पता है डियर कि makeup का फर्स्ट स्टेप प्राइमर होता है। प्राइमर के बाद ही हम अपने दाग धब्बों को छुपाते हैं। तो आप कंसीलर से छुपाना चाहते हैं तो आप कंसीलर का कलर लेंगे, वो आपके फेस के जो दाग और धब्बे हैं उनसे एक नंबर लाइट लेना है, यानी कि जो आप फाउंडेशन अपने फेस पे लगाएंगे फाउंडेशन से दो नंबर डार्क आपका कंसीलर होना चाहिए।
और अगर आपने लाइट कलर का कंसीलर लगा लिया दाग धब्बों पर तो आपका makeup जो है वो काला पड़ जाएगा। इस तरह से भी आप दाग धब्बों को छुपा सकते हैं। पर जो सबसे बेस्ट तरीका होता है दाग धब्बों को छिपाने का वो है corrector यूज करना, यानी Color Corrector यूज करना। इसके लिए आप ज़्यादातर ऑरेंज या फिर येलो कलर का corrector रखिएगा। और अब अगर आप लोग कंसीलर से करना चाहते हैं तो कंसीलर से कर सकते हैं, या Color Corrector से करना चाहते हैं तो Color Corrector से कर सकते हैं। पर कंसीलर में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है कि हमें कौन सा कलर लेना है स्किन के अकॉर्डिंग। आप किसी एक स्किन का तो कर नहीं रहे हैं, आपका अपना एक parlour है, आपके पास बहुत सारे क्लाइंट आएंगे, तो आप कौन सा सेट खरीदेंगे। तो अच्छा है कि आप Color Corrector से ही अपने दाग धब्बों को छिपाएं। इसके बाद आपको फाउंडेशन लगाना है, फिर आपको हाइलाइटर लगाना है। हाइलाइटर की जगह भी आप कंसीलर यूज कर सकते हैं। फिर आपको लूज पाउडर लगा देना है। इसके बाद आपका makeup डन हो जाएगा। पर फ्रेंड्स, सबसे मेन आपका Color Corrector और कंसीलर होता है। अगर आप दाग धब्बे को नहीं छिपाएंगे तो आपका makeup जो है फ्लॉलेस नहीं दिखेगा। तो आपको Color Corrector और कंसीलर में एक चीज़ को कंफर्म करना ही होगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी यहीं पे कंप्लीट होती है। आपको कोई कन्फ्यूजन या कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम आपको इस तरह से स्टेप बाय स्टेप makeup की क्लास देते चलेंगे। I hope कि आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो और अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स का वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.